हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल lets study India में। और हम लोग पढ़ रहे थे ग्लूकोज के Chemical Reaction के बारे में। तो आइए हम लोग आज देखते हैं कुछ और Chemical Reaction D-glucose का। इसके पहले हम लोग ऑक्सीडेशन, रिडक्शन और भी बाकी सारे रिएक्शन को देख चुके हैं। तो अब आइए कुछ ऐसे रिएक्शन देखते हैं जिसमें क्या है, मैकेनिज्म भी है जो कि एग्जाम में आप लोगों के पूछा जाता है, और ये क्या है, बहुत ही इंपॉर्टेंट Chemical Reaction होने वाला है। तो देखिए हम लोग का जो पहला रिएक्शन यहाँ पे है आज का, रिएक्शन विथ फेनिल हाइड्राजीन, या इसे बोलते हैं ओसाजोन फॉर्मेशन। इसका देखिए मैकेनिज्म भी, भी पूछा जाता है आप लोगों के एग्जाम में। तो पहले आइए बात करते हैं रिएक्शन की, और यहाँ से बनाते हैं हम लोग फेनिल हाइड्राजीन। देखिए इसके पहले हम लोगों ने हाइड्राजीन का फॉर्मेशन, हाइड्राजीन से रिएक्शन कराया था ग्लूकोज का, तो वहां पे बन रहा था हाइड्राजोन। अब यहाँ पे क्या लेना है हमें, फेनिल हाइड्राजीन। तो अब इसमें क्या होगा, एक फेनिल ग्रुप हमारा अटैच होगा वहां पे, यानी फेनिल ग्रुप का मतलब क्या होता है, सी सिक्स एच फाइव ग्रुप होने वाला है इस रिएक्टेंट में, जो कि ग्लूकोज से रिएक्शन करेगा। तो पहले आइए देखते हैं फेनिल हाइड्राजीन का फॉर्मूला क्या है और उसका रिएक्शन कराते हैं ग्लूकोज के साथ, और फिर हम लोग क्या करेंगे, फॉर्मेशन करेंगे ओसाजोन का। ओसाजोन का जब फॉर्मेशन हो जाएगा तो इसके पीछे भी क्या है, मैकेनिज्म है, जो कि मैकेनिज्म में, आ, एग्जाम में देता है। तो आइए पहले रिएक्शन देख लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए लिखा गया है D glucose react with 3 mole of phenyl hydrazine. तो यहाँ पे जो फेनिल हाइड्राजीन है, अगर उसका हम लोग क्या करेंगे, 3 मोल लेंगे, तो यहाँ पे क्या मिलता है, soluble D glucose phenyl hydrazone बनता है। उसके बाद बोला गया however the presence of excess phenyl hydrazine, अगर फेनिल हाइड्राजीन का क्या कर देंगे, एक्सेस अमाउंट लेंगे, एक्सेस मतलब ज्यादा में अगर फेनिल हाइड्राजीन ले लिया जाए तो ये फिर से क्या करेगा, डाई हाइड्रो, ठीक है, डाई हाइड्राजोन, ठीक है, जिसे बोलते हैं हम डी ग्लूकोसाजोन। उसके बाद क्या होगा, एनिलीन और अमोनिया यहाँ से निकल जाएगा रिएक्शन में। तो पहले रिएक्शन को आइए समझते हैं। तो हमारे पास क्या लेना है पहले रिएक्टेंट में, D-glucose. तो ये रहा हमारा D-glucose, ठीक। तो जैसे ही क्या करेंगे हम लोग, D-glucose का रिएक्शन कराते हैं फेनिल हाइड्राजीन के साथ। तो पहले हम लोग देखते हैं एक प्रोडक्ट क्या फॉर्म होता है यहाँ पे। तो ये हमारा क्या है, फेनिल हाइड्राजीन, ये रहा ग्लूकोज, और ये हमारा क्या हो गया, D-glucose, इसे बोलेंगे D-glucose. तो फेनिल हाइड्राजीन के साथ अगर रिएक्शन कराते हैं तो देखिए फेनिल हाइड्राजीन का जो फॉर्मूला है वो अमोनिया में से क्या करना है, एक हाइड्रोजन रिप्लेस करके वहां पे अटैच करा देना है हमें, ठीक है, N H C six H five. तो इसका जो फॉर्मूला बन के आता है वो फॉर्मूला क्या बनेगा, N H two N H C six H five, ये हमारा क्या है, फेनिल हाइड्राजीन, ये बन गया फेनिल हाइड्राजीन। अब इस फेनिल हाइड्राजीन का देखिए जब भी रिएक्शन कराते हैं ग्लूकोज के साथ तो ये क्या करता है, जो एल्डिहाइड वाला ऑक्सीजन है वो क्या होगा, हमारा वाटर के फॉर्म में निकल जाएगा इसके हाइड्रोजन के साथ। तो अगर मैं यहाँ से इस ऑक्सीजन को यहाँ से निकाल दूं इसके साथ, इस हाइड्रोजन को ऑक्सीजन के साथ क्या करें, निकाल दें, तो यहाँ से हमारा निकल गया माइनस एच टू ओ। तो जैसे ही एच टू ओ का एक मॉलिक्यूल यहाँ से निकलेगा तो ये नाइट्रोजन क्या करेगा, इस एच के साथ डबल बॉन्ड से कनेक्ट हो जाएगा, क्योंकि ऑक्सीजन निकला तो ऑक्सीजन क्या है, डबल बॉन्ड से जुड़ा हुआ था, वो एल्डिहाइड वाला ऑक्सीजन है, तो वो नाइट्रोजन क्या करेगा, इसके साथ कनेक्टेड होगा डबल बॉन्ड से। तो ये हमारा जो मॉलिक्यूल बन के आएगा वो क्या हो जाएगा, C H double bond N, ये वाला चीज, ठीक है। फिर एक एन और है, N N H C six H five. देखिए कहीं कहीं बुक में आप लोगों का जो सी सिक्स एच फाइव है उसे डायरेक्ट क्या लिखा होता है, डायरेक्ट लिख देता है पी एच। तो इस चीज को मैं हम लोग पी एच भी कहीं कहीं लिख सकते हैं। पी एच का मतलब क्या होता है, फेनिल होता है, जैसे मेथिल को लिखते हैं ना एम ई, एथिल को लिखते हैं ई टी, तो वैसे ही इस फेनिल ग्रुप को क्या लिख सकते हैं, पी एच लिख सकते हैं यहाँ पे। उसके बाद सारे जो मॉलिक्यूल्स हैं इसके नीचे के एज इट इज रहेंगे, इससे कोई दिक्कत नहीं है। तो ये हमारा क्या बन गया, ये बन गया हमारा डी ग्लूकोज फेनिल हाइड्राजीन। तो यहाँ पे सिंपल मॉलिक्यूल एक बना जिसका नाम है D-glucose फेनिल हाइड्राजीन। तो ये हमारा क्या है, जब हम लोग फेनिल हाइड्राजीन का जब एक मॉलिक्यूल लेंगे तो बनेगा D glucose phenyl hydrazine after removal of water molecule from the aldehyde group, oxygen and hydrogen of phenyl hydrazine. तो ये बन गया हमारा एक नया मॉलिक्यूल। अगर लेकिन हम लोग क्या करेंगे, फेनिल हाइड्राजीन को जब एक्सेस अमाउंट में लेते हैं, एक्सेस का मतलब क्या होता है, जब ज्यादा अमाउंट में क्या करेंगे, फेनिल हाइड्राजीन को लेंगे। यहाँ पे क्या था, ये एक ही मोल है, इसका क्या एक मॉलिक्यूल मैंने लिया है, एक मोल। लेकिन जब करेंगे इसको हम लोग क्या करेंगे, एक्सेस में लेंगे, तब ये क्या करता है, यहाँ पे भी रिएक्ट करेगा और यहाँ पे तो अटैक करेगा, यहाँ भी अटैक करके एक हमारा क्या बना देगा, वो बना देगा डाई हाइड्रो, ठीक है, डाई हाइड्राजोन। तो जो डाई हाइड्राजोन बनेगा वही क्या हमारा कहलाता है, ओसाजोन कहलाता है, जिसमें हम लोग को यहाँ लिखा हुआ है ओसाजोन फॉर्मेशन। तो ओसाजोन आइए बनाते हैं, यानी डाई हाइड्राजोन को ही क्या बोलते हैं, ओसाजोन। तो ओसाजोन का जब फॉर्मेशन करेंगे तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, हाइड्राजीन को लेना पड़ेगा एक्सेस में। तो देखिए यहाँ पे जो एक स्टेप बन चुका है आप लोगों का रिएक्शन में, अब रिएक्शन क्या होगा, इसी के आगे प्रोसीड होगा। तो इतनी चीजों को पहले नोट कर लीजिए, फिर उसके आगे हम लोग बढ़ते हैं।
तो अब देखिए जो रिएक्शन में हमारा क्या बन गया, dglucose फेनिल हाइड्राजीन। अब इसी dglucose फेनिल हाइड्राजीन पे जब हम लोग क्या करते हैं, नेक्स्ट मॉलिक्यूल का अटैक कराते हैं, कहने का मतलब अब इसी को क्या करना है, एक्सेस में लेना है। तो वो तो रिएक्शन हमारा हो गया। अब ये क्या है, उसी का दूसरा रिएक्शन है, क्योंकि उसके आगे क्या होगा, यही स्टेप होने वाला है। तो पहले तो वो था हमारा, अब इसी को क्या करेंगे हम लोग, एक्सेस में लेंगे। अब यहाँ पे क्या करना है, एक मोल नहीं लेना है, इसे लेना है एक्सेस अमाउंट में। तो अब इसी चीज को मैंने ले लिया एक्सेस में, यानी लगभग इसका क्या होगा, थ्री मोल, हम लोग तीन मोल इसका यूज करेंगे रिएक्शन में। तो ये तुम्हारे पास रिएक्टेंट है, ये एक्सेस में लिए, तो पहले तो यही बनेगा। उसके बाद क्या है, अभी इसका मॉलिक्यूल ज्यादा है तो ये फर्दर क्या करता है, इसी स्पीसीज पे दोबारा अटैक करके एक नया कंपाउंड बनाने की कोशिश करेगा। तो इसको मैं थोड़ा सा और डिटेल में लिख देता हूँ, क्योंकि हमको क्या करना है, इस ग्रुप पे अटैक कराना है। तो इसमें क्या है, चारों के चारों को मैंने एक साथ लिया है। अब इसको मैं अलग-अलग सेपरेट करके लिख दे रहा हूँ। तो यहाँ पे अगर इसको सेपरेट किया जाएगा तो ये मॉलिक्यूल हमारा क्या होगा, कुछ इस तरीके से चेंज हो जाएगा। यहाँ पे आइए देख लेते हैं पहले, ये तो बन चुका है वाटर के साथ रिमूवल होके, ठीक। ये पहला देखिए हमारा अगर एक्सेस मिलेंगे तो फर्स्ट स्टेप तो सेम टू सेम होगा। पहले स्टेप में क्या था, ये जो फेनिल हाइड्राजीन था उसका हाइड्रोजन आया, ठीक, यहाँ से क्या किया, वाटर मॉलिक्यूल निकाल के चला गया, तो यहाँ से एक वाटर का मॉलिक्यूल निकल गया। तो फर्स्ट स्टेप में यही हमारा बन रहा है। अब इसके बाद जो प्रोडक्ट बन के आएगा यहाँ से, मैं यहाँ लिख रहा हूँ शॉर्टकट में माइनस एच टू ओ। तो अब देखिए ये बन जाएगा हमारा यहाँ पे क्या, C H double bond N N H. अब सी सी के एच फाइव को मैं क्या लिख रहा हूँ, शॉर्टकट में लिख दे रहा हूँ पी एच, क्योंकि हम लोग पहले जान चुके हैं इसे पी एच भी लिख सकते हैं। तो मैं इसको शॉर्टकट में क्या लिख दे रहा हूँ, पी एच, समझ जाइएगा कि क्या है, फेनिल ग्रुप है। अब देखिए थोड़ा सा और इसको डिटेलिंग करने के लिए अब इस चीज़ को मैं क्या कर रहा हूँ, दो पार्ट में, स्पीसीज को दो पार्ट में लिख दे रहा हूँ। तो पहले मैं इसको लिख दे रहा हूँ ऐसे सी एच ओ एच, और ये क्या हो गया, सी एच ओ एच का होल थ्राइस, क्योंकि ये चार है तो एक अलग और तीन अलग मैंने लिख दिया। इसको एज इट इज रहने देते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो ये तुम्हारा फेनिल हाइड्राजीन बना था, पहले वाला ही थोड़ा सा उसको मैंने क्या किया, जगह बचाने के लिए इस तरीके से लिख दिया यहाँ पे। अब आइए देखते हैं जब इसका जब सेकेंड मॉलिक्यूल यूज होगा, क्योंकि ये क्या है, ये मॉलिक्यूल हम लोगों ने पहले ही ले लिया है एक्सेस अमाउंट में। यहाँ पे क्या ले लिया है, इसे एक्सेस अमाउंट में लिया है। तो इसको जब भी एक्सेस में लेंगे यहाँ पे, तो देखिए जो रिएक्शन यहाँ प्रोसीड होगा, तो अब जो रिएक्शन कहाँ होगा, इस वाले हाइड्रोक्साइड ग्रुप पे रिएक्शन होने वाला है। तो जो फेनिल हाइड्राजीन हम लोग क्या करेंगे, दूसरा मॉलिक्यूल इसका यूज करेंगे। तो पहला मॉलिक्यूल आया, अब क्या करेंगे यहाँ पे इसके सेकंड मॉलिक्यूल को जब लाएँगे तो देखिए जो सेकंड मॉलिक्यूल है यहाँ पे क्या है, उसका नाम भी क्या है, एन एच टू, यहाँ पे क्या है N H two N H P H मैं लिख दे रहा हूँ, ठीक, सी सिक्स एच फाइव को। तो ये क्या करेगा, पहले एक वाटर का मॉलिक्यूल यहाँ से निकला, निकालेगा और निकलेगा एक अमोनिया का मॉलिक्यूल। तो यहाँ से देखिए एक अमोनिया निकल जाता है यहाँ से एन एच थ्री, और ये क्या होता है इसके साथ ये अलग हो जाएगा सेपरेट आउट होके। तो यहाँ से हम लोगों ने क्या किया, पहले एक निकाल दिया वाटर का मॉलिक्यूल। तो यहाँ से मान लीजिए हमारे पास क्या हो गया, पहले एक मैं एक, एक अमोनिया निकाल देता हूँ यहाँ से एन एच थ्री के फॉर्म में। तो यहाँ से देखिए क्या निकल गया, एक N H three molecule C H O H, ये क्या था H two N N H, और ये क्या है पी एच है। देखिए ये क्या करता है, इसके, आ, यहाँ पे एक हमारा क्या बनेगा, कार्बोनिल ग्रुप का फॉर्मेशन होगा, यानी सी डबल बॉन्ड ओ। तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, एक हाइड्रोजन और एक एन एच थ्री के साथ चला जाएगा, और ये वाला हाइड्रोजन क्या होगा इसके साथ यहाँ से निकल जाता है। तो ये देखिए यहाँ से क्या होगा, एक अमोनिया निकल गया, मैं इसको अलग कलर से बना देता हूँ, ठीक। यहाँ से क्या होता है, एक अमोनिया पहले निकाल देते हैं हम लोग एन एच थ्री के फॉर्म में। तो यहाँ से क्या हो गया, एक एन एच थ्री निकल गया। उसके बाद देखिए बचा एन एच और सी सिक्स एच फाइव मतलब पी एच ग्रुप, और इस हाइड्रोजन के साथ क्या होगा, ये पूरा का पूरा ये निकल जाएगा। तो यहाँ देखिए बचा क्या, तो अगर मैं इस रिएक्शन को आगे प्रोसीड कराऊं तो यहाँ से निकल गया एक एन एच थ्री का मॉलिक्यूल, और ये पूरा का पूरा ये हाइड्रोजन के साथ क्या होगा, ये का पूरा का पूरा ग्रुप यहाँ से निकल गया। तो इस हाइड्रोजन के साथ मैं निकाल दे रहा हूँ इस पूरे ग्रुप को यहाँ से, ठीक है। तो ये हाइड्रोजन के साथ क्या होगा, ये वाला पूरा ग्रुप यहाँ से निकल गया। तो ये क्या बन गया, N H two minus N H two और पी एच, ठीक। तो ये निकल गया N H two P H और एन एच थ्री निकल गया। तो यहाँ पर बचा क्या, कार्बन और ऑक्सीजन केवल। तो कार्बन ऑक्सीजन जब बचेंगे यहाँ से, तो ये हमारा स्पीसीज क्या कहलाएगा, C H double bond N N H, और यहाँ पे क्या हो जाएगा पी एच यानी फेनिल, और इसके बाद सी डबल बॉन्ड ओ आ जाएगा यहाँ पे, क्योंकि केवल ऑक्सीजन बचा है। ऑक्सीजन कार्बन के साथ क्या डबल बॉन्ड से कनेक्टेड होता है, और बाकी चीज़ों को एज इट इज यहाँ पे हमें लिख देना, इसमें कोई दिक्कत नहीं है।
ये तो हमारा क्या गया, रिएक्शन का बन गया दूसरा स्टेप। ये हमारा क्या है, ये है सेकेंड मॉलिक्यूल। ये कौन सा मॉलिक्यूल है, ये है हमारा सेकेंड मॉलिक्यूल यहाँ पे लिया गया है। फर्स्ट मॉलिक्यूल कहाँ है, फर्स्ट मॉलिक्यूल ये रहा। अब देखिए फर्दर ये रिएक्शन आगे जब प्रोसीड होगा तो जब इस रिएक्शन को आगे कराएँगे तो हमें क्या करना पड़ेगा, थर्ड मॉलिक्यूल इसका लेना पड़ेगा। अभी हमको क्या करना है, ओसाजोन का फॉर्मेशन कराना है। तो अभी तक हम लोग कहाँ पहुँचे हैं, फेनिल हाइड्राजीन तक, फिर डाईफेनिल हाइड्राजीन तक पहुंचेंगे, वही क्या कहलाएगा, वही कहलाएगा ओसाजोन। तो फर्दर हम लोग क्या करेंगे, थर्ड मॉलिक्यूल यहाँ पे लाएँगे। तो थर्ड मॉलिक्यूल इसका मैंने ला दिया, जिसको मैं थोड़ा सा ऐसे लिख दे रहा हूँ, N H two N H और ये क्या है, पी एच मतलब फेनाइल ग्रुप। तो यहाँ से क्या होता है, एक वाटर का मॉलिक्यूल फिर से निकल जाएगा और ये क्या करेगा, इसके साथ डबल बॉन्ड के साथ कनेक्टेड हो जाएगा, जिसको मैं क्या कर रहा हूँ यहाँ पे अब इसको नीचे लिख दे रहा हूँ यहाँ पे इसी चीज को। तो यहाँ से क्या हुआ, वाटर का एक मॉलिक्यूल निकला। वाटर का मॉलिक्यूल निकलने के बाद ये क्या बन गया, C H double bond N N H और ये क्या है, फिनाइल ग्रुप। उसके बाद क्या हो गया, फिर C double bond N N H P H और बाकी चीज़ों को एज it is रहने दीजिए, इसमें कोई रिएक्शन हमारा नहीं हो रहा है। ये क्या बन गया, C H two O H. इसी को क्या बोलते हैं, डाईफेनिल हाइड्राजोन। ठीक, तो यही हमारा क्या कहलाया, डाईफेनिल हाइड्राजोन, या इसी को बोलेंगे ओसाजोन। तो ये क्या बन गया, ओसाजोन का एक मॉलिक्यूल हमें प्रिपेयर्ड हो गया। तो ये देखिए रिएक्शन है, फॉर्मेशन ऑफ ओसाजोन करके पूछ सकता है इस तरीके से, या तो reaction with phenyl hydrazine in the excess amount अगर दे, दे सकता है। ठीक, तो अगर दे देगा कि केवल रिएक्शन कराइए फेनिल हाइड्राजीन के साथ, तब तो हम लोग क्या करेंगे, पहले स्टेप तक ही लाकर रिएक्शन को छोड़ देंगे, क्योंकि हमें क्या बन गया, ये बन चुका है फेनिल हाइड्रा, ठीक, जोन। ये फेनिल हाइड्राजोन तो यहीं तक बन चुका है, तो यहीं तक करना होगा। लेकिन अगर बोल देगा कि एक्सेस अमाउंट में है, तब वो ओसाजोन बनने के बाद ही रुकेगा। फिर सेकंड मॉलिक्यूल को इंट्रोड्यूस कराएँगे, सेकंड मॉलिक्यूल को इंट्रोड्यूस कराएँगे तो अमोनिया और ये निकलेगा। ठीक, इसे बोलते हैं एनिलीन। ठीक है, रिंग के ऊपर क्या है, एन एच टू ग्रुप जब रहता है बेंजीन के साथ, उसे बोलते हैं एनिलीन। तो ये एनिलीन निकला और अमोनिया निकला। उसके बाद ठीक, देखिए एनिलीन और अमोनिया यहाँ से क्या हो रहा है, निकल रहा है। फिर उसके बाद क्या करेंगे, सेकंड थर्ड मॉलिक्यूल को इंट्रोड्यूस कराएँगे, तब जाके हमारा क्या होगा, ओसाजोन का फॉर्मेशन होगा, जिसमें क्या है, दो दो हमारे पास हाइड्राजीन ग्रुप है, इसलिए क्या बोल रहे हैं, डाई हाइड्राजोन या ओसाजोन इसे बोलते हैं। तो ये तो हमारा हो गया पूरा रिएक्शन। अब इसके अगर मैकेनिज्म की बात करें तो पहले इसे नोट कर लेते हैं रिएक्शन को, फिर मैकेनिज्म इसका देखते हैं।
तो ये तो हमारा हो गया कि ठीक है, इसका Chemical Reaction जो कि तीन स्टेप में प्रोसीड हुआ है। तो पहला स्टेप में ये बना, दूसरे स्टेप में ये, तीसरे स्टेप में यहाँ हम लोग चले आए। तो अगर बात की जाए इसके मैकेनिज्म की, तो देखिए इसका मैकेनिज्म भी कभी-कभी दे देता है एग्जाम में आप लोगों के। तो अगर इसका मैकेनिज्म देखा जाए तो हम लोग क्या करना है, पहले dglucose का जो मॉलिक्यूल है उसे हमें ले लेना है। तो dglucose का जो मॉलिक्यूल है मैं इसे लिख दे रहा हूँ इस तरह से, C H double bond O, इसमें क्या है, एक एल्डिहाइड ग्रुप है। अब इसके बाद क्या था, यहाँ पे है हमारे पास सी एच ओ एच, और इधर मैं ऐसे लिख दे रहा हूँ थोड़ा सा इसको सी एच ओ एच का होल थ्राइस, और इसके बाद क्या था C H two O H. तो ये हमारे पास क्या मिल गया, dglucose का एक मॉलिक्यूल है। तो इसमें क्या करना था, पहले हमारा क्या था, वो आया था हाइड्राजीन। तो हाइड्राजीन जब भी आएगा, फेनिल हाइड्राजीन आया था, तो फेनिल हाइड्राजीन क्या करता है, इसके साथ अटैक करके वाटर को निकाल लेगा, तो वाटर वहां से निकलेगा। फिर उसके बाद हमें देखिए मेन चीज देखना है, तो पहले हम लोग क्या कर रहे हैं, यहाँ से वाटर का एक मॉलिक्यूल निकाल देते हैं फेनिल हाइड्राजीन के साथ रिएक्शन करा के। तो यहाँ से मान लीजिए एक वाटर का मॉलिक्यूल यहाँ से सेपरेट आउट हो गया, तो यहाँ से जब वाटर निकला तो ये बन जाएगा कुछ इस तरीके का मॉलिक्यूल हमारा एच सी, या इसे सी एच लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और ये क्या बन गया, एन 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 एच, और ये क्या है, फेनाइल यहाँ पे बचा। ठीक जी, जैसा पहला स्टेप था वही है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अब इसको देखिए थोड़ा सा मॉडिफाई करके हमें लिखना है। यहाँ पे क्या करना है, हमें हाइड्रोजन और ओ एच ग्रुप को अलग-अलग यहाँ पे सेपरेट आउट करके लिख देना है, जो कि बहुत ही जरूरी है। तो मैं इसको लिख दे रहा हूँ इस तरह से, हाइड्रोजन को और ऑक्सीजन क्या लिख दे रहा हूँ, ओ एच ग्रुप को ऐसे। ठीक, तो ये हमारा इस तरह से लिख दिया है, और बाकी चीज़ें इसमें कोई रिएक्शन नहीं होने वाला है, तो ये एज it is रहेगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो ये तीन मॉलिक्यूल है, और ये क्या बन गया, सी एच टू ओ एच। तो ये हमारा क्या बन गया, फेनिल हाइड्राजोन। तो फेनिल हाइड्राजीन का ग्लूकोज के साथ रिएक्शन कराएंगे तो क्या बन जाएगा, फेनिल हाइड्राजोन। देखिए जो, जो जोन ओन, जो फेनिल हाइड्राजीन, तो ये तो हमारा रिएक्टेंट का नाम था फेनिल हाइड्राजीन। तो जो फेनिल हाइड्राजोन बन रहा है प्रोडक्ट में आने के बाद, तो वो ग्लूकोज की वजह से हो जाएगा। ग्लूकोज में क्या है, ओन लगा हुआ है, तो प्रोडक्ट में ग्लूकोज का मॉलिक्यूल आ गया, उसे बोल रहे हैं फेनिल हाइड्राजोन। तो ये फेनिल हाइड्राजोन ये बना, तो ये क्या बन गया, फेनिल हाइड्राजोन। हमें क्या बनाना है, ओसाजोन। तो इसके मैकेनिज्म को अगर देखा जाए तो यहाँ पे देखिए है क्या कि जो नाइट्रोजन एटम यहाँ पे लगा हुआ है, अभी देखिए नाइट्रोजन क्या होता है, इलेक्ट्रोनिगेटिव एटम है, का-, कार्बन से कनेक्टेड है और पाई बॉन्ड इसके पास है बना हुआ है, डबल बॉन्ड, तो वो क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ अट्रैक्ट करना चाहता है। तो ये क्या करेगा, लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन जो पाई बॉन्डेड वाले हैं उसे क्या करेगा, अपने तरफ अट्रैक्ट करता है। जैसे ही अट्रैक्ट करेगा इलेक्ट्रॉन को तो इस कार्बन पे इलेक्ट्रॉन की डिफिशियंसी आ जाएगी, क्योंकि उसका डबल बॉन्ड बनाया हुआ था। नाइट्रोजन अपनी तरफ इलेक्ट्रॉन को क्लाउड को खींच रहा है, तो कार्बन जो होगा वो क्या करेगा, एक दो और तीन बॉन्ड हो गया इसके पास, तो ये कार्बन को इलेक्ट्रॉन देता है ये वाला हाइड्रोजन इधर से। उसके बाद क्या होगा, जो ये जो हाइड्रोजन है, अब ये इलेक्ट्रॉन जब खींच लिया तो ये कार्बन क्या होगा, इलेक्ट्रोनिगेटिव हो गया, इस पे निगेटिव चार्ज बढ़ गया और हाइड्रोजन जो कार्बन के बीच का जो बॉन्ड था वो इधर शिफ्ट हो गया। जैसे ही ये इधर शिफ्ट होगा, क्योंकि देखिए जब इलेक्ट्रॉन इधर खींचेगा तो इस पर इलेक्ट्रॉन डिफिशियंसी आएगी, जैसे डिफिशियंसी आएगी तो इसकी मदद करेगा ये हाइड्रोजन, तो यहाँ हो जाएगा डबल बॉन्ड। अब ये हाइड्रोजन क्या हो गया, अलग हो गया आयन के फॉर्म में, पॉजिटिव आयन के फॉर्म में, क्योंकि इलेक्ट्रॉन सारा का सारा वो बॉन्ड में चला गया डबल बॉन्ड बनाने में। अब ये हाइड्रोजन हो गया फ्री। अब इस नाइट्रोजन के पास क्या है, बहुत सारा इलेक्ट्रॉन है, यानी ये क्या होगा, इलेक्ट्रॉन जब खींचेगा तो ये बन जाएगा निगेटिवली चार्ज और ये हो जाएगा पॉजिटिवली चार्ज। तो ये क्या करेगा, इसको अपने तरफ अट्रैक्ट कर लेता है। तो इसको मैं पार्शियल चार्ज केवल दिखा दे रहा हूँ यहाँ पे। तो ये जो नाइट्रोजन था और ये जो हाइड्रोजन है, ठीक है, तो ये अपने तरफ इलेक्ट्रॉन को इधर शिफ्ट कर रहा है, तो ये हो जाएगा प्लस और ये हो जाएगा माइनस। तो इस नाइट्रोजन, ये इस नाइट्रोजन के पास क्या होगा, ये हाइड्रोजन हमारा अट्रैक्ट हो गया। तो जैसे ही इसके पास अट्रैक्ट होगा तो देखिए एक नया हमें मॉलिक्यूल बनता हुआ दिखेगा इसके बाद। तो यहाँ पे हम लोग थोड़ा सा इसके मैकेनिज्म को आइए समझते हैं। तो देखिए ये मॉलिक्यूल कैसा बन जाएगा, तो ये हमारा क्या है, सी एच, और ये इलेक्ट्रॉन खींच लिया, हो जाएगा यहाँ पे सिंगल बॉन्ड एन, और इसके पास क्या हुआ, ये वाला हाइड्रोजन इसके पास चला गया तो हो जाएगा एन एच। अब ये वाला जो एन एच है ये मैं ऐसे लिख दे रहा हूँ एन एच, और इसके पास क्या है, पी एच, यानी फेनिल ग्रुप है। अब हम लोग बात करते हैं, देखिए यहाँ पे क्या आ गया, यहाँ पे आ गया डबल बॉन्ड, यहाँ पे आ गया हमारा डबल बॉन्ड इस कार्बन पे, यहाँ पे क्या आ गया डबल बॉन्ड, और ये हाइड्रोजन चला गया उसके पास, तो ये बचा हुआ क्या ओ एच। अब देखिए ओ और एच में जो ऑक्सीजन है और ये जो हाइड्रोजन बना हुआ है, तो ऑक्सीजन को मैं ऐसे लिख दे रहा हूँ। अब ये वाला देखिए जो हाइड्रोजन है, अब ये हाइड्रोजन क्या करेगा, इस नाइट्रोजन के साथ हाइड्रोजन बॉन्ड का फॉर्मेशन कर लेता है। तो ये क्या बना लिया, इसके साथ बना लिया एच बॉन्ड, मतलब ये बना लिया इसके साथ हाइड्रोजन बॉन्ड। हमें पता है नाइट्रोजन और ऑक्सीजन के बीच क्या होता है, हाइड्रोजन बॉन्ड यहाँ पे बन सकता है। तो यहाँ पे क्या हो गया, इन दोनों के बीच में हाइड्रोजन बॉन्ड का फॉर्मेशन हो चुका है।
ठीक, तो इसके बीच में क्या हो गया, एक हाइड्रोजन बॉन्ड का फॉर्मेशन हो गया। और ये क्या किए, थोड़े से साइक्लिक टाइप के, ठीक है, पेंटा साइक्लिक टाइप का ये बन गया, देखिए साइक्लिक बन गया यहाँ पे ये। और उसके बाद चीज़ें एज इट इज़ है, वहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है। तो ये क्या होगा, सी एच ओ एच का होल थ्राइस, और ये क्या है, C H two O H, तो ये सभी चीज़ें एज इट इज़ है। तो यहाँ पे देखिए हाइड्रोजन बॉन्ड का फॉर्मेशन हो गया। अब ये तो बन गया साइक्लिक टाइप का। अब इस साइक्लिक टाइप का जो मॉलिक्यूल हमारे बना बनता हुआ दिख रहा है, अब इसमें थोड़ा सा क्या होगा, रीअरेंजमेंट होता है, जिसके बाद हमें मॉलिक्यूल मिलके आता है जो कि मैं रिएक्शन में दिख रहा था। तो ये मैकेनिज्म है इसका। तो इस तरह से कुछ रिएक्शन प्रोसीड होगा। तो अब देखिए होगा क्या कि ये ऑक्सीजन क्या है, इलेक्ट्रोनिगेटिव, इसके पास है लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन, तो ये इलेक्ट्रॉन क्या करता है, अपने तरफ खींच लेता है यहाँ से, ये हाइड्रोजन को कर देगा फ्री, चला जाओ इसके पास, हाइड्रोजन बॉन्ड बना के चला जाएगा इसके पास। जैसे ही ये ऑक्सीजन हमारा इलेक्ट्रॉन खींच लिया अपनी तरफ दोनों, ये बॉन्ड क्या होगा, कार्बन की बैलेंसी फिर यहाँ देखिए पाँच हो जाएगी, क्योंकि डबल बॉन्ड एक दो तीन चार पाँच, तो ये वाला बॉन्ड क्या होगा, फिर शिफ्ट हो जाएगा ऐसे। जैसे ही इधर शिफ्ट होगा तो ये यहाँ से क्या होता है, ब्रेक करके निकल जाएगा ये बॉन्ड। तो ये हमें चीज़ें को समझनी है। अब इसके बाद देखिए जो नया स्टेप बन के आएगा वो स्टेप सबसे इंपॉर्टेंट है यहाँ पे। तो ये हाइड्रोजन बॉन्ड को मैं थोड़ा सा छोटा लिख दे रहा हूँ, एच बॉन्ड यहाँ पे बना हुआ है, ठीक। तो इस चीज़ों को थोड़ा सा ध्यान दीजिए, ये क्या है, हाइड्रोजन बॉन्ड है। तो यहाँ पे देखिए है क्या, हाइड्रोजन बॉन्ड जो बन गया। अब इसके बाद देखिए ये इस तरह से हमारा क्या होगा, रीअरेंजमेंट हुआ, यानी ये ऑक्सीजन इलेक्ट्रॉन खींचा, डबल बॉन्ड, जैसे डबल बॉन्ड हुआ ये बॉन्ड इधर शिफ्ट हुआ, इधर शिफ्ट होगा तो ये यहाँ से निकल जाएगा पूरा मॉलिक्यूल बन के। तो ऊपर क्या बचा, तो यहाँ बचेगा हमारे पास सी एच, या इसको मैं ऐसे लिख दे रहा हूँ, C H double bond N H, और उसके बाद यहाँ पे क्या गया, फिर से सिंगल बॉन्ड आ गया, और ये कार्बन ऑक्सीजन के बीच क्या आ गया, डबल बॉन्ड। ये देखिए स्टेप बनता हुआ दिख रहा है जो कि वहां पे बना हुआ था एक स्टेप में, और उसके बाद सारी चीजें एज इट इज है। सी एच ओ एच का होल थ्राइस, और नीचे क्या आ गया, C H two O H group. अब यहाँ पे देखिए ये सारी चीजें निकल गई, हाइड्रोजन क्या किया इसके साथ चला गया N H two P H बन के, तो ये सारी चीजें यहाँ से निकल गई। इसे मैं लिख दे रहा हूँ एन एच टू और पी एच, यानी फिनाइल ग्रुप, यानी इसको बोलते हैं एनिलीन। यानी ये क्या है, अगर इसको देखा जाए यहाँ से तो फेनिल का मतलब ये बेंजीन रिंग है, इसके ऊपर क्या जुड़ा हुआ है, एन एच टू, तो इस चीज को बोलते हैं एनिलीन। इस रिएक्शन में क्या निकलता है, एनिलीन और अमोनिया निकलता है। तो ये तो फॉर्मेशन हो गया एनिलीन का, और ये हमें क्या हुआ, मिल गया इस तरह का कुछ प्रोडक्ट। अब यहाँ पे देखिए कुछ गायब लग रहा है हमें, और यहाँ पे क्या हुआ है, कुछ गायब लग रहा है। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, अभी सेकेंड मॉलिक्यूल को इंट्रोड्यूस कराएंगे। तो अभी तक पहला ही मॉलिक्यूल आया था, वो सारे रीअरेंजमेंट करते करते यहाँ तक पहुंचे, ठीक है। तो ये क्या है, एक इंटरमीडिएट है जो कि क्या है, अनस्टेबल स्टेट है। तो ये हमारा क्या होता है, एक इंटरमीडिएट का फॉर्मेशन कर रहा है। अभी ये रिएक्शन में पहले मॉलिक्यूल में भी इतना चीज़ होता है एक्चुअल में, वहाँ पे क्या देखिए डायरेक्ट हम लोग वाटर निकाल के कुछ नया स्पीसीज बना दिए थे, लेकिन यहाँ पे देखिए ऐसा नहीं हो रहा है। वाटर निकलने के बाद ये क्या कर रहा है, रीअरेंज होते होते यहाँ तक पहुंचा। अब हम लोग आते हैं सेकंड मॉलिक्यूल के, जो फेनिल हाइड्राजीन का जो सेकंड मॉलिक्यूल है उसको इंट्रोड्यूस कराते हैं और इसका अटैक कराएंगे इस वाले मॉलिक्यूल के पास।
तो यहाँ पे अगर बात की जाए सेकेंड मॉलिक्यूल की, तो ये इस मॉलिक्यूल पे क्या करेंगे, अब सेकेंड मॉलिक्यूल का अटैक कराएँगे। तो देखिए सेकेंड मॉलिक्यूल क्या करता है, यहाँ से क्या करेगा, वो ऑक्सीजन को निकाल के ले जाएगा और इस पर भी क्या करेगा, वो अटैक करेगा। तो देखिए जैसे ही हमारा जो सेकेंड मॉलिक्यूल आएगा N N H C six, ठीक है, देखिए बात करेंगे अब इसी रिएक्शन की। अब इसके आगे हम लोग यहाँ पे लिख दे रहे हैं, तो ये मॉलिक्यूल बन चुका है C H double bond N H, और यहाँ पे क्या आ गया सी डबल बॉन्ड ओ, और ये आ गया सी एच ओ एच का होल थ्राइस, और ये बन गया C H two O H. अब हम लोग लाते हैं सेकेंड मॉलिक्यूल। सेकेंड मॉलिक्यूल क्या है, फिर हाइड्रोजन का, ठीक है, N two H N N H और पी एच। तो ये देखिए जब सेकेंड मॉलिक्यूल आया फिर हाइड्रोजन का, तो यहाँ से क्या करेगा, ये वाटर मॉलिक्यूल को निकाल के अटैच हो जाएगा इसके पास। तो ये तुम्हें बनता हुआ दिख रहा है इजली। तो यहाँ से क्या होगा, एक वाटर का मॉलिक्यूल यहाँ से निकल जाएगा इजली। तो यहाँ से हो गया वाटर एच टू ओ निकला, और ये हमें बन गया C H double bond N H C double bond N N H और फेनिल ग्रुप। उसके बाद क्या है, सी एच ओ एच का होल थ्राइस, और यहाँ पे क्या है, C H two O H. अब देखिए यहाँ बनता हुआ हमें ओसाजोन बनता हुआ दिख रहा है। तो यहाँ पे क्या बचा हुआ है, केवल इस तरीके का बचा हुआ। अब थर्ड मॉलिक्यूल को इंट्रोड्यूस कराएँगे और वो थर्ड मॉलिक्यूल क्या करेगा, यहीं पे अटैक करके नया स्पीसीज बना देगा। तो अब हमें क्या काम करना है, लास्ट में फिर से हमें लाना है तीसरा मॉलिक्यूल इसका, जो कि क्या है, H two N N H P H. तो देखिए हमें करना क्या है, हमें बनाना क्या है, फेनहाइड्राजीन, जो कि ऊपर हमें क्या इस तरह करना चाहिए। तो ये देखिए गायब हो गया, फिर फर्दर ये क्या होगा, ऐसा ही कन्वर्ट होके वापस चला आएगा। तो अगर मैं यहाँ से एक अमोनिया का मॉलिक्यूल निकाल दूं तो ये चीज़ हमें बनता हुआ दिखेगा। तो अगर मैं यहाँ से क्या करूँ, एक अमोनिया मॉलिक्यूल गायब कर दूं, तो देखिए यहाँ पे क्या होगा, N N H P H मिलाना है, तो N N H P H. तो इस तरीके से क्या होगा, यहाँ से एन एच थ्री अगर निकाल दिया जाए, इसको मैं अलग कलर से दिखा दे रहा हूँ, तो यहाँ से देखिए होता क्या है कि एक अमोनिया का ये मॉलिक्यूल यहाँ से हमें निकलता हुआ दिखेगा। तो यहाँ से क्या होगा, एक एन एच थ्री मॉलिक्यूल निकल गया। एन एच थ्री निकलते ही हमें क्या होगा, ओसाजोन का फॉर्मेशन बन जाएगा। तो ओसाजोन यहाँ पे बना देते हैं हम लोग, इसको मैं थोड़ा साइड लिख दे रहा हूँ, ये क्या है, एनिलीन है। तो यहाँ पर देख लीजिए मेन प्रोडक्ट क्या बन गया, C H double bond N N H P H, फिर यहाँ पे क्या बन गया, C double bond N N H P H, और इसके बाद क्या था, सी एच ओ एच का होल थ्राइस, फिर C H two O H. तो ये बन गया हमें ओसा जोन। तो ये हमारा क्या था, मेन प्रोडक्ट बन जाता है। तो वो क्या था, रिएक्शन था, ये क्या है, मैकेनिज्म है, जो कि थोड़ा सा क्या है, हमें थोड़ा सा लेंदी टाइप का यहाँ पे मैकेनिज्म देखने के लिए मिलता है। तो पहले स्टेप पे क्या हुआ, ग्लूकोज मॉलिक्यूल आया, हाइड्रोजन के साथ रिएक्शन किया, हाइड्रोजन के साथ रिएक्शन करने के बाद क्या हुआ, ये इस तरीके से वाटर का रिमूवल किया, यहाँ से क्या है, वाटर मॉलिक्यूल एक निकल गया। वाटर निकलने के बाद ठीक, अब यहाँ पे थोड़ा सा रीअरेंजमेंट है जिसको हमको समझना है, जो कि क्या है सबसे इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पे होने वाला है। तो यहाँ पे थोड़ा सा रीअरेंजमेंट होता है, ये इसको मैं इस तरह से लिख दिया हूँ, इलेक्ट्रॉन क्लाउड को अपनी तरफ क्या किया, अट्रैक्ट किया, अट्रैक्ट करने के बाद ये हो गया पार्शियल निगेटिव चार्ज, मतलब इलेक्ट्रोनेगेटिविटी इसकी बढ़ जाएगी, और ये इधर शिफ्ट होगा, H plus चला गया इसके पास। तो ये थोड़ा सा साइक्लिक फॉर्म कर लिया। साइक्लिक बनने के बाद क्या करते हैं, ऑक्सीजन अपने इलेक्ट्रॉन पेयर को खींच के डबल बॉन्ड हो जाएगा, और ये हाइड्रोजन इसके साथ जो H bond बनाया है उसके साथ वो निकल जाएगा। तो यहाँ पे क्या था हमारा, देखिए ये चीज N H two P H aniline के फॉर्म में ये यहाँ से क्या हुआ, पूरा ये N H two P H aniline के फॉर्म में निकल गया और ये फर्दर डबल बॉन्ड में चला गया। इसको बनाने के बाद क्या करेंगे हम लोग, सेकेंड मॉलिक्यूल को इंट्रोड्यूस कराएँगे हाइड्रोजन के। सेकेंड मॉलिक्यूल आएगा, वो कार्बोनिल कार्बन से ऑक्सीजन निकाल के वाटर के फॉर्म में निकल गया। वाटर के फॉर्म में निकलते ये हमारा इस तरह का कुछ इंटरमीडिएट एक और बन गया। फिर लाएँगे हम लोग थर्ड मॉलिक्यूल को। थर्ड मॉलिक्यूल क्या करेगा, ऊपर से अमोनिया निकालेगा, बनाने के बाद ये ओसाजोन का फॉर्मेशन कर लेगा, जो कि हमारा क्या है, ये पूरा एक कंप्लीट मैकेनिज्म है। इसे नोट कर लीजिए, जो कि क्या है बुक में इस तरह से कहीं दिया नहीं होता है। यहाँ पे क्या है, हम लोग यहाँ पे समझ सकते हैं आसानी से। अगर बुक में देखेंगे तो क्या करेगा, वो शॉर्ट फॉर्म में कर देगा, जहाँ पे हमें इजीली जो चीज़ें क्लियर नहीं हो पाती हैं। तो इसको पहले नोट कर लीजिए, जो कि क्या है बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो ये तो बन गया ओसाजोन, और इसका ये क्या है, ये है मैकेनिज्म। तो ये हमारा क्या है, केवल एक ही रिएक्शन इतना बड़ा था। अब हम लोग बात करेंगे इसके सेकेंड रिएक्शन की। तो इसको मैं कर रहा हूँ इरेज, आइए देखते हैं कुछ और इसके जो भी Chemical Reaction बचे हुए हैं। तो अब देखिए नेक्स्ट रिएक्शन है एक्शन ऑफ एसिड। तो अगर ग्लूकोज पे एसिड का अटैक कराया जाए या एसिड के साथ रिएक्शन कराया जाए ग्लूकोज का, तो वहां पे देखिए क्या-क्या फॉर्म होता है। तो देखिए अगर बात करेंगे तो देखिए पहले हम लोग यहाँ पे समझ लेते हैं, although dilute acid have little effect on D glucose. तो यहाँ पे देखिए दिया गया कि जो डाइल्यूट एसिड होते हैं उसका कोई खास इफेक्ट या बहुत ही क्या होता है, कम इफेक्ट होता है dglucose पे। यानी अगर मैं ग्लूकोज में कोई डाइल्यूट एसिड ऐड करा दूं तो वहां पे क्या होगा, कुछ खास रिएक्शन हमें देखने के लिए नहीं मिलेगा, यानी वो ज़्यादा ग्लूकोज को अफेक्ट नहीं करता है, कोई नया मॉलिक्यूल अच्छे से बना के नहीं दे पाता है। लेकिन जब भी क्या करते हैं हम लोग हॉट और स्ट्रॉन्ग एसिड, मतलब कंसंट्रेट एसिड क्या करेंगे, यूज करेंगे, या कोई स्ट्रॉन्ग एसिड यूज करेंगे, ठीक है, हॉट एंड स्ट्रॉन्ग एसिड क्या करेंगे, इंट्रोड्यूस कराएँगे। चेंज इन्वॉल्व द डिहाइड्रेशन, तो वहाँ पे क्या होता है, डिहाइड्रेशन। देखिए हमको पता है कि जब भी क्या करते हैं हम लोग एसिड ऐड कराते हैं तो वहाँ से क्या होता है, वाटर का रिमूवल होता है, यानी वो क्या होगा, डिहाइड्रेशन कराता है एसिड। वाटर के मॉलिक्यूल को वो जला क्या करता है, वेपर के फॉर्म में निकाल देता है। उस ग्लूकोज के मॉलिक्यूल में जितने भी वाटर के मॉलिक्यूल हमें देखने के लिए मिलेंगे। तो हम लोग जब ग्लूकोज का स्ट्रेट चेन स्ट्रक्चर देखते हैं तो वहाँ पे वाटर कोई मॉलिक्यूल दिखता नहीं है, लेकिन हम लोग क्या करेंगे, ग्लूकोज के स्ट्रक्चर को थोड़ा सा चेंज करके वहाँ पे समझेंगे और वहाँ से क्या करेंगे, वाटर को निकालेंगे। तो उस चीज़ को मैं बताऊँगा। तो पहले आप लोग यहाँ पर देख लीजिए कि, आ, डाइल्यूट एसिड का कोई ज़्यादा खास इफेक्ट नहीं है। जैसे ही कंसंट्रेट एसिड मिलाएं ग्लूकोज में तो वो क्या कर रहा है, वाटर को निकाल दिया, यानी क्या कर दिया, डिहाइड्रेशन कर दिया। फिर बोल रहा है D glucose is boiled with 12% of hydrochloric acid undergo dehydration. तो यहाँ पे देखिए जो dglucose में क्या लेना है, कौन सा एसिड लेना है, कोई स्ट्रॉन्ग एसिड लेना है जो कि हमारे पास क्या है, एच टू एस ओ फोर हो गया या एच सी एल हो गया। तो यहाँ पे लेना क्या है, 12% वाला हाइड्रोक्लोरिक एसिड लिया गया। तो वहाँ पे हुआ डिहाइड्रेशन और बना क्या, ये बनेगा 5 हाइड्रोक्सी मेथिल फ्यूरफ्यूरल। तो यहाँ पे हमें ध्यान देना है नाम इसका 5 हाइड्रोक्सी मेथिल फ्यूरफ्यूरल यहाँ पे बनेगा। अब इसके स्ट्रक्चर को देखेंगे, यानी इसके फॉर्मूले को भी हम लोग तब समझ जाएँगे कि इसका नाम ऐसा क्यों है। फिर दिया है this furfural further react with hot acid, फिर इसका रिएक्शन कराते हैं किसी हॉट एसिड के साथ, तो ये क्या होता है, मिक्सचर बनता है, ठीक, लेवुलिनिक एसिड का, जो कि क्या है, बहुत ही इंपॉर्टेंट हमारा है लेवुलिनिक एसिड, इसको भी देखेंगे हम लोग। और क्या बनाता है, फॉर्मिक एसिड। तो लेवुलिनिक एसिड और फॉर्मिक एसिड हमें बनता हुआ यहाँ पे दिखेगा। फिर बोल रहा है considerable amount of dark resinous product of a known structure is called humins. ठीक है, तो यहाँ पे जो भी स्ट्रक्चर बन के आता है, ठीक है, उसे बोलते हैं हम लोग ह्यूमिन्स स्ट्रक्चर को। तो पहले हम लोग देख लेते हैं मेन हमारे पास कौन-कौन से इसमें रिएक्शन हो रहा है। जब भी क्या करते हैं हम लोग ग्लूकोज में एसिड का एडिशन कराते हैं। तो देखिए बात की जाए अगर रिएक्शन की इसके, तो हमको लेना क्या है, dglucose. तो पहले हम लोग क्या करना है, dglucose लेना है। अब देखिए dglucose में है क्या कि यहाँ पे क्या कर रहा है, इसका रिएक्शन करा रहे हैं हॉट एसिड के साथ, यानी एच सी एल के साथ, यानी कोई स्ट्रॉन्ग एसिड के साथ इसका रिएक्शन कराया जा रहा है। वहाँ से क्या हो रहा है, डिहाइड्रेशन हो रहा है। तो देखिए जो ग्लूकोज का मॉलिक्यूल है, पहले उसको थोड़ा सा हम लोग इस तरह समझते हैं। अगर मैं ग्लूकोज के मॉलिक्यूल को इस तरह से लिख दूँ, इसमें 6 कार्बन की क्या होते हैं, चेन होते हैं इस तरीके से। यहाँ पे क्या है, सी एच ओ ग्रुप, और इधर क्या है, सी टू एच फाइव, ठीक है, इधर क्या है, सी एच टू O H group होता है। इस तरीके से अगर मैं ग्लूकोज के मॉलिक्यूल को जो ऐसे मॉलिक्यूल इसका मैंने क्या किया, इसको ऐसे लिख दिया, ठीक। यहाँ पे क्या होता है C H two O H और इधर होता है सी एच ओ एच। बाकी जगह पे यहाँ पे क्या है, एच ओ एच है, इधर पे क्या है, कहीं एच है। अब इसको मैं, ठीक है, डी एल नेमिंग वाला नहीं लिख रहा हूँ, ये सिंपल मैंने बस बना दिया H O H H O H, ठीक। तो ये ग्लूकोज के मॉलिक्यूल को मैंने क्या किया, थोड़ा सा इस तरह से, ठीक, लिख दिया। अब यहाँ पे क्या है, इसको क्या करना है, थोड़ा सा साइक्लिक फॉर्म में चेंज करना है। अब वहां पे इसको जब नए तरीके से लिखेंगे तभी हमारा क्या होगा, यहाँ पे डिहाइड्रेशन रिएक्शन देखने के लिए मिलेगा। तो अगर मैं इस ग्लूकोज के मॉलिक्यूल को थोड़ा सा ऐसे लिख दूं, यानी यहाँ पे देखिए है क्या कि यहाँ पे कितने कार्बन है, टोटल नंबर ऑफ कार्बन है छः। तो यहाँ पे जो छः कार्बन हमें देखने के लिए मिल रहे हैं उसमें से देखिए ये मान लीजिए पहला कार्बन, या तो मैं इसको इधर लिख दे रहा हूँ, ये फर्स्ट, ये सेकेंड, ये थर्ड, ये फोर्थ, ये फाइफ्थ और ये सिक्स्थ कार्बन है। तो मैं थ्री और फोर जो बीच में आ रहे हैं इसको क्या करूँ, यहाँ से इसको ग्लूकोज के मॉलिक्यूल को मैं अब मोड़ दे रहा हूँ, यानी थ्री और फोर कार्बन से इसको बेंड करा देना है, यानी इसको मोड़ देना है। तो यहाँ पे देखिए मैं इसको क्या कर रहा हूँ, इस तरह से मोड़ दिया, तो ये गया इस तरह से, ठीक। तो ये थ्री और फोर कार्बन चला गया और ये टू वाला और फाइव वाला क्या आ गया, नीचे आ गया। तो टू वाले कार्बन पे क्या लगा हुआ है, सी एच ओ ग्रुप। तो इस कार्बन पे लगा हुआ है C H O group. Second carbon पे क्या है, सी एच ओ ग्रुप भी है, ओ एच भी है और एच भी है। तो मैंने ओ एच क्या किया, इधर लिख दिया, इधर मैंने लिख दिया एच को, इधर लिख दिया मैंने ओ एच को, ठीक। ये देखिए समझना क्या है, बहुत ही जरूरी है। इसको थोड़ा सा मैं छोटा कर दे रहा हूँ। ये क्या है, ओ एच और ये क्या है, एच। तो ये हमारा कौन सा हो गया, सेकेंड कार्बन, जिसमें क्या है, सी एच ओ और इस तरह से जुड़ा हुआ है। फिर देखिए यहाँ से ये बेंड हुआ है, सी चौथा कार्बन और पांचवें कार्बन पे क्या है, ओ एच एच और छठवें पे है सी एच टू ओ एच। तो ये हमारा देखिए पहला, पहला, पहला कार्बन ये सी एच ओ वाला हो गया, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा। अब चौथे कार्बन के पास एच और ओ एच ग्रुप यहाँ भी है, और दूसरे इसके पास तीसरे के पास कार्बन के पास भी क्या है, एच और ओ एच ग्रुप है। तो ये तीसरा कार्बन के पास मैं क्या लिख दे रहा हूँ, एच और ओ एच। तो इधर मान लेते हैं एच ग्रुप, ऐसे लिख दे रहा हूँ मैं, और ये हो गया हमारा ओ एच ग्रुप। इधर भी मैं लिख दे रहा हूँ, इधर इसके पास भी क्या है, ओ एच है, यहाँ पे क्या है, एच। तो पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा और पांचवें कार्बन की बात करते हैं। देखिए पांचवें कार्बन पे एच ओ एच है और क्या है, ये पूरा का पूरा C H two O H group जुड़ा हुआ है। तो पांचवें कार्बन पे क्या है, एच और ओ एच। तो मैं लिख दे रहा हूँ इस तरीके से इसको भी, ये हो गया हमारा क्या, ये हो गया ओ एच और इधर क्या जुड़ा हुआ है, एच। अब मैं इधर लिख दे रहा हूँ बाकी चीज़ों को सी एच टू ओ एच। तो ये क्या बन गया, C H two O H. ये कुछ इस तरीके से मैं इस ग्लूकोज मॉलिक्यूल को बीच में से तीसरे और चौथे कार्बन के हेल्प से क्या किया, मैंने इसको यहाँ से पकड़ के इसको नीचे घुमा दिया। और घुमाने के बाद जो जो ग्रुप जहाँ जहाँ है मैंने वहाँ पे क्या किया, इसको साइक्लिक फॉर्म में लिख दिया, जो कि हमारा क्या होगा, इस तरह का स्ट्रक्चर बन गया। अब हम लोग देखिए बात करते हैं इसके थोड़े से चेंजिंग में। अब यहाँ पे देखिए डिहाइड्रेशन कैसे होता है इसमें, जब भी इसका रिएक्शन क्या कराना है, एच सी एल के साथ कराएंगे, ठीक। तो इसको क्या करेंगे, हॉट स्ट्रॉन्ग एसिड जब इसको इंट्रोड्यूस कराएंगे तो उसमें क्या होगा, डिहाइड्रेशन होगा। तो इसको क्या करना है, 12% हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ डिहाइड्रेशन कराना है। तो यहाँ पे क्या लेना है हमें, 12% ठीक वाला हाइड्रोक्लोरिक एसिड। तो देखिए डिहाइड्रेशन का मतलब यहाँ से क्या होगा, वाटर का मॉलिक्यूल लिबरेट होगा। तो वाटर का कितना मॉलिक्यूल निकलता है, देखिए कहाँ कहाँ में वाटर देखिए इजली मिल गया, यहाँ से एच ओ एच, यहाँ से एक वाटर मॉलिक्यूल निकल गया, ठीक, एक वाटर मॉलिक्यूल देखिए यहाँ से निकल रहा है एच टू ओ, और एक वाटर मॉलिक्यूल देखिए यहाँ से भी हमको निकलता हुआ दिख रहा है। तीन तीन वाटर मॉलिक्यूल यहाँ से निकल जाएंगे। तो यहाँ पे क्या निकल गया, minus three H two O. अब देखिए ये क्या होगा, साइक्लिक स्ट्रक्चर का फॉर्मेशन यहाँ पे हो जाएगा आसानी से। तो ये देखिए इस तरीके से क्या हो गया, ये बन गया कुछ ऐसे, और ये हमारा ऑक्सीजन बीच में बचा हुआ है, तो इस तरह से कुछ बन गया ये। तो ये ऑक्सीजन बीच में बचा हुआ है, ये ऐसे बन गया, और यहाँ से वाटर सब निकल चुका है। तो जब भी वाटर निकलता है हमें पता है कि जब भी क्या होगा, डिहाइड्रेशन होता है, तो वहाँ पे ओ एच ग्रुप रहता है, एच ग्रुप है, तो एल्कोहल ग्रुप के ये एल्कोहल ग्रुप था यहाँ पे, तो एल्कोहल का जब भी क्या करते हैं हम लोग डिहाइड्रेशन कराते हैं तो बनता क्या है, एल्कीन बनता है। तो एल्कोहल में से जब एच ओ एच निकलते हैं तो एच ओ एच जिस कार्बन से निकलेंगे, जिस कार्बन से ओ एच निकलेगा, जिस कार्बन से एच निकलेगा, उन दोनों कार्बन के बीच में क्या आता है, डबल बॉन्ड का फॉर्मेशन हो जाता है, यानी dehydration of alcohol gives alkene. तो यहाँ पे जब भी डिहाइड्रेशन होगा तो ये क्या बन जाएगा, एल्कीन। तो एक इस कार्बन से एच निकला, इससे ओ एच निकला, तो यहाँ डबल बॉन्ड एल्कीन का, यहाँ एच निकला, यहाँ ओ एच निकला, तो यहाँ डबल बॉन्ड क्या होगा, एल्कीन का आ जाएगा। ये दोनों भी हाइड्रोजन है, इसको दिखाने की जरूरत नहीं होती है बार बार, तो इसको दिखाने की जरूरत यहाँ पे नहीं है। तो अब इसके बाद देखिए यहाँ पे एक बचा क्या है, तो यहाँ बचा हुआ है हमारे पास सी एच ओ ग्रुप, और यहाँ पे क्या बचा हुआ है, यहाँ बचा हुआ है C H two O H वाला ग्रुप। ये क्या निकला है, minus three H two O, ठीक। तो ये ध्यान देना है हमें। तो इस तरीके का स्पीसीज हमें बनता हुआ दिख गया। तो देखिए इसी का नाम क्या है, इसी को क्या बोल रहे हैं, इसी को बोल रहे हैं फाइव हाइड्रोक्सी मेथिल फ्यूरफ्यूरल, ठीक। इसी का नाम क्या है, फाइव, अगर नंबरिंग किया जाए इसका देखिए एक दो तीन चार और पाँच, तो फाइव पे क्या है, हाइड्रोक्सी मेथिल फ्यूरीफ्यूरल, तो five hydroxy methyl, hydroxy group है और मेथिल सी एच टू, और क्या है फ्यूरीफ्यूरल, इसी को बोला जाता है। इसी का नाम क्या है, फाइव हाइड्रोक्सी मेथिल, और इसे क्या बोला जाएगा, फ्यूरीफ्यूरल, फ्यूर, फ्यूरल, ठीक। तो ये कंपाउंड हमें बनता हुआ दिख रहा है। अब इसका रिएक्शन क्या कराना है, फर्दर कराना है। अब देखिए इसका रिएक्शन कराना है, further react with hot acid yield to mixture of levulinic acid and formic acid. अब इसका फर्दर हम लोग क्या करेंगे, रिएक्शन एक बार और कराते हैं एसिड के साथ, तब हमें देखिए क्या देखने के लिए मिलता है। अब इसका फर्दर रिएक्शन क्या दिया गया, ठीक, हॉट एसिड के साथ, तो इसका दोबारा फिर से रिएक्शन एसिड के साथ करा दिया गया। देखिए अब होगा क्या, तो हमें करना क्या है, लेवुलिनिक एसिड और फॉर्मिक एसिड का फॉर्मेशन करना है। तो यहाँ से देखिए बनेगा क्या रिएक्शन में, तो देखिए ये क्या है, ऑक्सीजन है। हमको पता है ऑक्सीजन क्या करता है, अपने लोन पे इलेक्ट्रॉन को खींच के एल्डिहाइड के फॉर्म में, सॉरी ये कीटोनिक फॉर्म में यहाँ से बन, निकलता हुआ दिख जाएगा। तो ये क्या करता है, अपने इलेक्ट्रॉन को अपने तरफ खींच के ये क्या करेगा, इधर से मान लीजिए डबल बॉन्ड से इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींच लिया, और जैसे इलेक्ट्रॉन खींचेगा डबल बॉन्ड हो जाएगा। डबल बॉन्ड होते ही ये बॉन्ड ब्रेक होता है और एक बार क्या होगा, ये वाला बॉन्ड हमें क्लीवेज दिखेगा बनते हुए। तो ये जब बॉन्ड क्लीवेज होगा, इस पे आएगा डबल बॉन्ड, तो ये पूरा का पूरा इधर से निकल जाता है। देखिए क्या बन जाएगा ये, तो ये हमें बनता हुआ दिखेगा इस तरह से C H three C double bond O, फिर बनेगा C H two C H two C O O H. इसी को क्या बोल रहा है, इसी को बोलते हैं, ठीक है, लेव्यूलिनिक एसिड। इसी का नाम है लेव, लेव्यूलिनिक एसिड। तो ये हमें ये चीज़ ध्यान देके चलना है। देखिए यहाँ से ये बॉन्ड क्लीव हुआ, ये डबल बॉन्ड आया, और इधर से जब ये बॉन्ड टूटेगा तो यहाँ क्या गया, यहाँ पे आएगा सी एच थ्री, और ये पूरा का पूरा चीज़ यहाँ से निकल गया। अब ये निकलेगा तो ये क्या हो गया, ये एल्डिहाइड कन्वर्ट हुआ किसमें, एसिड में कन्वर्ट हो गया। तो अब जब ये ऐसे कन्वर्ट हो गया तो बचेगा जो चीज़, ये हमारे क्या है, इसमें क्या है, एक कार्बन और हाइड्रोजन OH है, तो ये भी कन्वर्ट किसमें जा रहा है, फॉर्मिक एसिड में, क्योंकि इसमें एक कार्बन है। देखिए हमें ध्यान देना है कितने नंबर ऑफ कार्बन है, तो उतने चीज़ें मिलेंगे। तो यहाँ से बन गया है कीटोन ग्रुप, और उसके बाद कार्बन कितने, एक दो तीन चार पाँच, तो इसके बाद कीटोन के बाद कितने हैं, कीटोन ग्रुप हो गया, उसके बाद एक दो तीन चार और पाँच कार्बन यहाँ बचे, एक दो तीन चार पाँच, कीटोन को लेके पाँच कार्बन वाला एक स्पीसीज ये बन गया, ठीक। तो इसमें कितने कार्बन देखिए, एक दो तीन चार पाँच कार्बन वाला स्पीसीज ये बन गया, इंक्लूडिंग कीटोन और एसिड। तो ये हमें ध्यान देना है, लेवुलिनिक एसिड इसी का नाम है। उसके बाद जो इधर टूटा हुआ उसमें क्या है, केवल और केवल एक कार्बन है, तो बनेगा एक कार्बन वाला एसिड। एक कार्बन वाला एसिड क्या होता है, फॉर्मिक एसिड होता है, एच सी ओ एच। तो इसका नाम क्या है, फॉर्मिक एसिड। तो ये हमें दो चीजें देखने के लिए मिलती हैं इस रिएक्शन में। तो ये हमारा भी रिएक्शन क्या है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको भी आप लोग पहले नोट कर लीजिए। तो ये हमारे पास क्या मिल गया, दो एसिड का फॉर्मेशन हो गया। जब भी हम लोग क्या करा रहे हैं, डिहाइड्रेशन करा रहे हैं ग्लूकोज का। तो अब देखिए ये हो गया हमारा दूसरा रिएक्शन आज का। अब बात करते हैं इसमें नेक्स्ट रिएक्शन की।
Reaction due to five hydroxyl group, इसे क्या बोल रहे हैं, इस रिएक्शन को बोल रहे हैं एसिटाइलेशन। तो जब देखिए फाइव हाइड्रोक्सिल ग्रुप की वजह से जो रिएक्शन हो रहा है उसे बोल रहे हैं एसिटाइलेशन। तो अब ये देखो रिएक्शन जो है, ये हम लोग रिएक्शन कब करवाए थे, जब हम लोगों को चेक करना था कि क्या एल्को, क्या एल्डिहाइड, सॉरी, हाँ, ग्लूकोज में पांच ओ एच ग्रुप प्रेजेंट है कि नहीं, इसमें पांच हाइड्रोक्सिल ग्रुप को चेक करने के लिए हम लोग क्या करा रहे थे, एसिटाइलेशन रिएक्शन करा रहे थे इसका। जब हम लोग क्या कर रहे थे, एविडेंस पढ़ रहे थे ग्लूकोज के स्ट्रक्चर का, तो वहां पे जब हम लोग चेक करना था कि क्या इसमें पांच ओ एच ग्रुप लगे हुए हैं, तो हम लोग को पता करना होता है, जब भी ओ एच ग्रुप का चेक करना होता है तो क्या कराते हैं, उसमें हम लोग रिएक्शन कराते हैं किसी एसिड के साथ। तो एसिड हमारा क्या होता है, हमारा, अम, ये जो एसिड यहाँ पर लिया गया है वो हमारा क्या है, एसिड एनहाइड्राइड लिया गया था। तो एसिड एनहाइड्राइड के साथ जब रिएक्शन कराते हैं उसका, तो वहाँ से हमें क्या मिलता है, कार्बोक्सिलिक एसिड, और आ, वहाँ पे हमें क्या होता है, एक कार्बोक्सिलिक एसिड मिलता है और एक मिलता है एस्टर। तो जब भी क्या होता है, ग्लूकोज का रिएक्शन किसी एसिड के साथ कराते हैं तो वहाँ पे क्या है, कार्बोक्सिलिक एसिड और एस्टर मिल रहा था। तो वो एस्टर तभी मिलेगा जब ये क्या होगा, हाइड्रोजन को ओ एच ग्रुप के पास एच जो होगा वो निकल जाएगा। तो एसिटाइलेशन रिएक्शन में एस्टर का फॉर्मेशन होता है, ग्लूकोज वाले एस्टर का फॉर्मेशन होगा। तो इस रिएक्शन को भी आइए पहले देख लेते हैं। यहाँ पे दिया है glucose react with acid anhydride in presence of anhydrous zinc chloride. तो ये हमारे पास क्या है, जिंक क्लोराइड, जो कि एक कैटलिस्ट का काम कर रहा है इस रिएक्शन में, to form penta acetal derivative of glucose, that is glucose penta acetate. तो ये हमें क्या मिल गया, ग्लूकोज पेंटा एसीटेट, जो कि हमको देखिए सिंपली ये पता है कि जब भी हम लोग क्या करते हैं, एल्कोहल का रिएक्शन एस, ठीक, एल्कोहल का रिएक्शन क्या कराते हैं, जब भी एसिड एनहाइड्राइड के साथ कराते हैं तो हमें क्या मिलता है, एसिड एनहाइड्राइड के साथ कराते हैं तो हमें मिलता है एस्टर, यानी R C O O R plus एक बनेगा हमें कार्बोक्सिलिक एसिड। तो ये चीज हमें देखिए देखने को मिलता है। बस यहाँ पे करना क्या है, जो एल्कोहल है उसके जगह क्या लेना है, ग्लूकोज, क्योंकि ग्लूकोज में भी तो एल्कोहल ग्रुप है, तो उसी पर ये रिएक्शन होता है और कहीं पर नहीं। जो ग्लूकोज के बीच में क्या है, चार हमें ओ एच ग्रुप दिख रहे हैं और एक नीचे ग्रुप दिख रहा है, यानी पांच पांच जो ओ एच ग्रुप है उसी पे वो रिएक्शन क्या कर रहा है, एसिड एनहाइड्राइड रिएक्शन करके कार्बोक्सिलिक एसिड का फॉर्मेशन कर रहा है और एस्टर भी निकाल दे रहा है। तो आइए देखते हैं पहले हम लोग इस रिएक्शन को। तो हमारा देखिए जो ग्लूकोज का मॉलिक्यूल है इसको मैं पहले लिख दे रहा हूँ इस, इस तरीके से कुछ सी एच ओ एच, और ये देखिए चारों के चारों एज इट इज, और इसके बाद क्या है C H two O H. तो ये बन गया हमारा D-glucose अब इंट्रोड्यूस कराया जाएगा एसिड एनहाइड्राइड का। तो इसके फॉर्मूले को हम लोगों को पता है, इसका फॉर्मूला होता है एसिड एनहाइड्राइड का C H three C double bond O, फिर C double bond O C H three. तो अब इसके कितने मॉलिक्यूल लेने हैं हमें, तो यहाँ पे देखिए एक एल्कोहल था तो एक एसिड एनहाइड्राइड का मॉलिक्यूल लिया गया था यहाँ पे, लेकिन यहाँ पे क्या है पांच पांच अल्कोहल के मतलब ओ एच ग्रुप यहाँ पे ग्लूकोज के पास हैं। तो यहाँ पे देख लेते हैं, ये जो ग्रुप देखिए यहाँ पे क्या है, एक ओ एच ग्रुप ये रहा, चार ओ एच ग्रुप इधर देखिए, एक इधर है, तो हमें पांच पांच ओ एच ग्रुप देखने के लिए मिल रहा है। तो हम लोग एसिड एनहाइड्राइड क्या लेंगे, पांच मॉलिक्यूल यहाँ पे लेते हैं। तो ये क्या लेना है हमें, फाइव मॉलिक्यूल लेना है, किसका, एसिड या एसिटिक एनहाइड्राइड इसे बोल सकते हैं, जिसका नाम क्या है, एसिटिक या एसिड एनहाइड्राइड। ठीक है, देखिए जो एसिटिक एनहाइड्राइड है वो कहीं ना कहीं क्या है, कार्बोक्सिलिक एसिड से ही जनरेट होता है। जब हम लोग क्या करते हैं, कार्बोक्सिलिक एसिड के दो मॉलिक्यूल को लेके वहां से वाटर का रिमूवल कराते हैं तो हमें एसिटिक एनहाइड्राइड देखने को मिलता है। जैसे मान लेते हैं हमारे पास क्या है, एक कार्बोक्सिलिक एसिड का ये मॉलिक्यूल है R C double bond O O H, और ये दूसरा मॉलिक्यूल कार्बोक्सिलिक एसिड का है। तो अगर यहाँ से देखिए वाटर मॉलिक्यूल अगर मैं निकाल दूं एक, तो क्या बनेगा, R C double bond O, फिर ये ओ आ गया, फिर C double bond O R आ गया। तो इसी को बोल रहे हैं एसिटिक एनहाइड्राइड। तो ये कार्बोक्सिलिक एसिड के मॉलिक्यूल से क्या करते हैं, जब भी वाटर का रिमूवल कराते हैं, ठीक है, इसे हीट करेंगे दो मॉलिक्यूल को, वहां से वाटर निकलता है, तो क्या बनता है, एसिटिक एनहाइड्राइड। तो एनहाइड्रेट, एनहाइड्राइड का मतलब ही क्या होता है, वाटर का निकलना, हाइड्राइड ग्रुप का क्या होता है, निकल जाना। तो ये हमें फॉर्म हो गया। अब इसका रिएक्शन जब ग्लूकोज के साथ कराएंगे तो ये क्या करेगा, ये पांच हाइड्रोजन को यहाँ से निकाल देगा, अपने साथ लेके चला जाएगा। तो ये जो ग्रुप है देखिए यहाँ पे देख रहे हैं C S three C double bond O, ये वाला जो ग्रुप है ये क्या होगा, इस पे अटैक करेगा, हाइड्रोजन ये पूरा लेके चला जाएगा। तो इसको मैं यहाँ पे ऐसे दिखाऊं अगर, तो ये जो ग्रुप है इतना, ये ठीक पांच ऐसा ग्रुप है, और यहाँ पे क्या है, पांच हाइड्रोजन के साथ ये पूरा का पूरा यहाँ से निकल लेता है। तो ये जब यहाँ से देखिए निकलेगा तो बचेगा कौन चीज, ये बचेगा हमारे पास ये वाला part five C S three C O. तो ये जो पांचों के पांचों हैं ये क्या होंगे, एक एक हाइड्रोजन की जगह पे जाके लग जाएंगे। तो ये देखिए बन गया सी एच ओ, उसके बाद क्या बन गया सी एच, और ओ तो एज इट इज है, ओ से कोई लेना देना नहीं है, ओ रहेगा हमारे पास यहाँ पे ओ, फिर यहाँ पे क्या गया, ये जो जुड़ गया जाके C double bond O C H three. अब ऐसा ऐसा चार मॉलिक्यूल यहाँ पे, और फिर उसके बाद यहाँ भी वैसे ही बनेगा, क्या बन जाएगा सी एच टू ओ, फिर यहाँ जाएगा C double bond O C H three. इसी का नाम क्या है, ग्लूकोज पेंटा एसीटेट, इसी को बोल रहे हैं ग्लूकोज पेंटा एसीटेट, जो कि क्या है, एक एस्टर टाइप का मॉलिक्यूल। एस्टर मतलब क्या होता है, आर सी ओ ओ आर। तो ये देखिए R C O O R type का है। यहाँ से रिमूव क्या हुआ, रिमूव हुआ हमारा, देखिए यहाँ से ये पूरा निकल गया, C S three O C S three O C double bond O के साथ हाइड्रोजन पांचों निकल गया, तो क्या बन गया, five C S three C double bond O O H, तो एच आके जुड़ गया पांचों के साथ, तो ये क्या बन गया हमारे पास, बन गया एक एसिटिक एसिड। पांच एसिटिक एसिड के मॉलिक्यूल यहाँ से निकल गया। तो देखिए एक्चुअल में जो रिएक्शन हो रहा है वो केवल कहाँ हो रहा है, इसका इसके साथ रिएक्शन हो रहा है। तो यहाँ पांचों का, पांचों के साथ रिमूवल हो गया। अगर मैं केवल एक मॉलिक्यूल को देख के यहाँ पे बताऊं कैसे रिमूवल हुआ है, तो यहाँ देख सकते हैं, जैसे मान लीजिए यहाँ पे एक्चुअल में हुआ क्या है, तो यहाँ पे देखिए जो ओ एच ग्रुप है इसका, ठीक है, ऐसे ऐसे पांच ग्रुप है, और ये वाला जो है क्या कर रहा है, इसके साथ ये निकल रहा है। तो ये जो ग्रुप है मान लीजिए इसको मैं ऐसे लिख दे रहा हूँ C S three C double bond O फिर ओ, फिर यहाँ पे क्या है C S three C double bond O C S three. तो बस ये करना क्या है हमें, यहाँ से जो हाइड्रोजन है वो क्या कर रहा है, इस पूरे ग्रुप के साथ कार्बोक्सिलिक एसिड के फॉर्म में निकल रहा है, और ये ओ के साथ क्या हो रहा है, ये वाला जो C double bond O C S three है वही जाके, ठीक है, ओ के साथ क्या C double bond O C S three, O के साथ C double O C S three जो क्या है जाके जुड़ जा रहा है, यहाँ भी और यहाँ भी, यहाँ चार बार, यहाँ पे एक बार। तो ये हमें क्या होगा, पूरा पूरा इस तरह से प्रोडक्ट ग्लूकोज पेंटाएसिटेट देखने के लिए मिल जाएगा, और कार्बोक्सिलिक एसिड के ऐसे ऐसे पांच मॉलिक्यूल यहाँ से निकल जाएंगे। तो एक्चुअल में रिएक्शन क्या हो रहा है, इस तरीके से हो रहा है। तो ये रिएक्शन हमारा ओ एच ग्रुप को डिटेक्ट करने के लिए भी है, और ये रिएक्शन हमारा क्या है, एसाइलेशन के लिए भी, ठीक है। इसका नाम क्या है, एसाइलेशन। इस रिएक्शन को बोलते हैं एसाइलेशन, क्योंकि हमें क्या बन रहा है, ग्लूकोज पेंटा एसिटेट फॉर्मेशन हो रहा है। किससे हो रहा है, एसिटिक एनहाइड्राइड से। तो ये क्या करता है, एसाइलेशन रिएक्शन दिखाता है। तो इस चीज को पहले हम लोग नोट कर लेंगे, फिर आगे बढ़ते हैं। तो अब देखिए हमारे पास जो लास्ट रिएक्शन है ग्लूकोज के केस में, ये बहुत इजी सा रिएक्शन है, फर्मेंटेशन रिएक्शन, जो कि कभी-कभी पूछ देता है, यहाँ पे ध्यान दे दीजिएगा इस पे भी। तो फर्मेंटेशन का मतलब क्या होता है, ठीक है, फर्मेंटेशन मतलब क्या होता है, ग्लूकोज को हम लोग क्या करेंगे, जब भी उसे एथिल अल्कोहल बनाते हैं, फर्मेंटेशन में क्या करते हैं, ग्लूकोज से बनाते हैं एथिल एल्कोहल, ठीक। तो D-glucose का जब फर्मेंटेशन कराते हैं जाइमेज एंजाइम के प्रेजेंस में, ठीक है, तो इसमें हम लोग लेते हैं एक एंजाइम जिसका नाम क्या है, जाइमेज है, प्रेजेंट इन ईस्ट सेल, जो क्या होता है ईस्ट सेल में प्रेजेंस होता है, प्रेजेंट होता है यहाँ पे। तो ये क्या देगा, ethyl alcohol. This reaction is termed as alcohol fermentation. जैसे अभी हम लोग क्या करते हैं, जब एल्कोहल बनाते हैं, कौन सा एल्कोहल, जो हमारा क्या होता है, जो C two H five O H वाला अल्कोहल यानी एथिल अल्कोहल जब बनाते हैं तो वो जो एक्चुअल में जो प्रोसेस होता है इसके बनाने का वो क्या होता है, फर्मेंटेशन होता है हमारा। फर्मेंटेशन किसका कराते हैं, तो हम लोग क्या कराएंगे, ग्लूकोज का फर्मेंटेशन कराते हैं। तो पहले हमारे पास क्या होता है, जो केन शुगर होगा वो केन शुगर सुक्रोज है, तो सुक्रोज से पहले बनाएंगे ग्लूकोज, फिर उस ग्लूकोज का करेंगे fermentation in the presence of zymase enzyme, जो कि क्या है, एक ईस्ट सेल है। फिर उसके बाद क्या होगा, वो कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकालेगा और बन जाए, बन जाएगा एथिल अल्कोहल में। तो जो भी हमें क्या होते हैं, एथिल अल्कोहल बनाने का जो प्रोसेस होता है वो जो हमारा क्या है, एक्चुअल जो प्रोसेस है हमारा वही यही प्रोसेस होता है। तो ऐसे तो एथिल अल्कोहल बनाने का बहुत सारे क्या है, प्रैक्टिकल लैब में हमें बहुत तरीके से बनाते हैं, लेकिन जो क्या है, आ, हम लोग जिसको बोलते हैं commercial method of ethyl alcohol, जैसे हम लोग का जो शराब वराब का फॉर्मेशन होता है वो क्या है, यही हमारा है। तो ये बनता किससे है, केन शुगर से। केन शुगर से बनेगा ग्लूकोज। ग्लूकोज का जब फर्मेंटेशन कराते हैं तो ये कन्वर्ट किसमें जाता है, एथिल अल्कोहल में। तो आइए इस रिएक्शन को भी देख लेते हैं। तो हम लोग स्टार्टिंग अगर नहीं करना है, यहाँ पे हमें डायरेक्ट क्या करना है, ग्लूकोज से बनाना है। तो सुक्रोज से हमें ग्लूकोज बनाना तो पता ही है, जब सुक्रोज का क्या करते हैं, हाइड्रोलिसिस कराते हैं इन एसिडिक मीडियम, तो ग्लूकोज फ्रक्टोज बनता है। तो हमें जो ग्लूकोज बना हुआ है उसको लेके चलना है। तो हमको क्या लेना है, dglucose. तो मैं सिंपल इसका केवल फॉर्मूला लिख दे रहा हूँ, C six H twelve O six. तो ये हमें मान लीजिए बन गया dglucose. अब इस dglucose का रिएक्शन किससे कराना है, in the presence of zymase enzyme. यहाँ पे हमें क्या लेना है, जाइमेज एंजाइम लेना है, ठीक। तो ये एक तरह का क्या है, ईस्ट होता है, सेल ईस्ट, ठीक है, प्रेजेंस इन ईस्ट सेल है हमारा, जिससे बनेगा एथिल अल्कोहल। तो एथिल अल्कोहल बनाने के लिए क्या फॉर्मूला है, ये बन जाएगा C two H five O H का दो मॉलिक्यूल, ये बन गया हमारा एथाइल एल्कोहल। तो जैसे ही एथाइल अल्कोहल में ये कन्वर्ट होगा, फिर हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे देखेंगे, ये देखिए C two H five O H बन गया। तो हाइड्रोजन कितने हो गए, दस हो गए, कार्बन हो गए चार, और बाकी ओ एच है यहाँ पे। ऑक्सीजन हमारे पास क्या है, दो है, हाइड्रोजन यहाँ पे दो हो गए हैं। तो हमें हाइड्रोजन तो कार्बन देखिए बचा हुआ है, यहाँ पे कितने कार्बन है, छः कार्बन, यहाँ पे क्या है, चार ही कार्बन यूज हुए हैं। तो बाकी जो कार्बन होता है वो सी ओ टू के फॉर्म में यहाँ से निकल जाता है, दो सी ओ टू, यानी क्या बन गया, कार्बन डाइऑक्साइड के फॉर्म में निकल गया। तो इसको बैलेंस देख कर लीजिए, यहाँ पे कितना है, चार दो छः हो गया कार्बन। ऑक्सीजन की बात करें तो चार, ठीक है, देखिए टू टू जा फोर, और यहाँ पे कितना हो गया और चार और दो ऑक्सीजन यहाँ पे छः ऑक्सीजन हो गया। हाइड्रोजन की बात करें तो दस दो बारह हाइड्रोजन यहाँ पर टोटल हैं। तो जब भी एथिल अल्कोहल बनेगा तो कार्बन डाइऑक्साइड यहाँ से निकल जाता है। तो यही हमारा क्या है, फर्मेंटेशन। इसी रिएक्शन का नाम क्या होता है, फर्मेंटेशन है। तो इसको भी नोट कर लीजिए। अब ये है हमारा लास्ट रिएक्शन।
तो ये हमारे पास जो सभी रिएक्शन थे, ठीक है, dglucose के Chemical Reaction वो समाप्त हो चुके हैं। अब हम लोग बात करेंगे फ्रक्टोज के बारे में और उसके Chemical Reaction, फिजिकल प्रॉपर्टी और उसके प्रिपरेशन को देखेंगे। फिर इसके बाद हम लोग क्या करेंगे, साइक्लिक स्ट्रक्चर को पढ़ेंगे, जो कि क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो उसमें बहुत सारे टर्म्स हमें आते हैं एग्जाम में। साइक्लिक स्ट्रक्चर में कौन कौन से म्यूटा रोटेशन क्या होता है, एपीमर्स क्या होता है, एनोमर्स क्या होता है, एनोमेरिक कार्बन क्या होता है, कायरलिटी क्या होती है, सभी चीज़ों को हम लोग क्या करेंगे, साइक्लिक स्ट्रक्चर पढ़ते समय ही सभी चीज़ों को हम लोग वहाँ पे देख लेंगे। तो इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं। धन्यवाद।